Hello friends, welcome back to Rewani eClasses. तो दोस्तों, अभी अभी SSC, SSC बोर्ड ने टेंटेटिव कैलेंडर जारी कर दिया है कि एग्ज़ाम, हाँ, सारी एग्ज़ाम कब कब होगी 2020 की और बची कुची 2019 की। तो देखिए अपन डिटेल में देखते हैं कौन कौन सी एग्ज़ाम का कैलेंडर जारी हुआ है। देखिए सबसे पहले C C H S L combined higher secondary ten plus two exam जो 2019 की है, उसकी डेट इन्होंने दे दी है 12 अक्टूबर से 26 अक्टूबर। ठीक है, सेकंड नंबर पे देखते हैं। सेकंड नंबर पे जूनियर इंजीनियर जो civil, mechanical, electrical and quantity surveying and contracts वाला एग्जाम 2019 का रहा हुआ है, पेपर फर्स्ट, उसकी डेट आ गई है 27 अक्टूबर से 3 अक्टूबर, 30 अक्टूबर सॉरी। ठीक है, उसके बाद देखिए सीजीएल का मेंस, सीजीएल का tier 2 combined graduate level examination, उसकी डेट है 2 नवंबर से 5 नवंबर। ठीक है, इसके बाद अगला आता है फेज 8, फेज 8 की एग्जाम है 6 नवंबर से 10 नवंबर। ठीक है, इसके बाद अगला आता है stenographer grade C and D, ये भी 2019 की है और इसकी डेट आ गई है 16 नवंबर से 18 नवंबर। अगला है जूनियर इंजीनियर जो, ओ सॉरी, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर, जो हिंदी ट्रांसलेटर 2020 की एग्जाम की थी वो डेट आई है 19 नवंबर। क्लियर है। इसके बाद अगला आता है टीयर थर्ड, किसका? CGL tier third, CGL 2019 का टीयर थर्ड होगा 22 नवंबर को। उसके बाद अगला है sub inspector in Delhi police, Delhi police का पेपर फर्स्ट की डेट आ गई है, क्या है 23 नवंबर से लेकर एग्जाम लगेगा 26 नवंबर तक। क्लियर है। इसके बाद अगला आता है constable male and female in Delhi police examination 2020, इसका एग्जाम है, ये है C B, C B E computer based exam, ये लगेगा 27 नवंबर से लेकर 14 दिसंबर 2020। अगला देखिए 10वें नंबर पे है जूनियर इंजीनियर सिविल मैकेनिकल का मेंस, मेंस कहें या पेपर सेकंड कहें, ये है 31 जनवरी 2021। ठीक है, उसके बाद आता है C H S L tier 2, ठीक है, 2019 वाला जो टीयर 2 है वो होगा 14 फरवरी 2021 को। यहां तक क्लियर। उसके बाद अगला एग्जाम है जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का पेपर सेकंड आएगा, इसमें ये डेट है 14 फरवरी 2021। चलिए अगला है जूनियर इंजीनियर का पेपर फर्स्ट, वो भी 2020 का, तो वो 2020 का है, डेट है 22 मार्च 2021 से लेकर 25 मार्च 2021। ठीक है, यहां पर दिख रहा है, यहां पे देखिए एग्जाम की डेट है और इसके फॉर्म कब भरे जाएंगे, 2020 वाले जूनियर इंजीनियर के फॉर्म भरे जाएंगे 1 अक्टूबर को, और क्लोज कब होंगे फॉर्म, फॉर्म, फॉर्म क्लोज होंगे आपके 30 अक्टूबर 2020 को। ठीक है, ये लीजिए। उसके बाद आता है अगला चौदहवें नंबर पे ये है sub inspector in Delhi police paper second. Paper second इसका होगा 26 मार्च 2021। चलिए आगे देखते हैं फिफ्थ फिफ्टींथ नंबर पे stenographer grade C and D CBE computer based exam. देखिए ये है इसका फॉर्म जब भरे जाएंगे 10 अक्टूबर 2020 को, इसकी लास्ट डेट होगी आपकी 4 नवंबर 2020 और एग्जाम लगेगी 29 मार्च 2021 से 31 मार्च 2021 तक, ठीक है। इसके बाद अगला आता है combined higher secondary ten plus two यानी सी एच एस एल, इसका टीयर वन 2020 का फॉर्म भरे जाएंगे 6 नवंबर 2020 से 15 दिसंबर 2020 तक। और एग्जाम कब होगा दोस्तों? और एग्जाम होगा 12 अप्रैल 2021 से 27 अप्रैल 2021, ठीक है। सारी डेट इन्होंने घोषित कर दी है। और यहाँ पर combined graduate level examination tier one 2020 का इसके फॉर्म भरे जाएंगे दोस्तों कब है, 21 दिसंबर से लेकर 5 जनवरी, ठीक है, 25 जनवरी, सॉरी 25 जनवरी। और उसके बाद इसकी एग्जाम होगी 29 मई से लेकर 7 जून 2021, ठीक है। अगला है sub inspector in Delhi police and central armed police force यानी C R P F, C A P F, ठीक है। इसका जो पेपर सेकंड है वो होगा 12 जुलाई 2021। इसके बाद मल्टीटास्किंग स्टाफ नॉन टेक्निकल वाले, उसका पेपर फर्स्ट की जो डेट है फॉर्म भरने की वो है एडवर्टाइजमेंट यानी डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट की डेट है 2 फरवरी 2021 और क्लोजिंग डेट होगी इसकी 18 मार्च 2021। इसके एग्जाम कब होंगे? इसके एग्जाम होंगे 1 जुलाई 2021 से 20 जुलाई 2021। चलिए अगला देखते हैं, ये लास्ट है। लास्ट क्या है? Constable GD in CAPF, NIA, SSF and rifleman GD in Assam rifle examination. इसका सीबीई का एडवर्टाइजमेंट जब आएगा वो आएगा 25 मार्च 2021 को। फॉर्म की लास्ट डेट रहेगी 10 मई 2021 और एग्जाम होगा 2 अगस्त 2021 से 25 अगस्त 2021। तो देखिए ये थी न्यूज़ जो साझा करनी थी। अभी अभी ssc ने कैलेंडर जारी कर दिया है टेंटेटिव, और इसी के आधार पर अगर ssc चले तो अच्छी बात है। इन्होंने 2021 तक का अपना पूरा प्रोग्राम सेट कर दिया है। देखिए मैं आपको बेस्ट ऑफ लक कहना चाहूँगा, जिस जिसका भी सीएचएसएल का एग्जाम है वो 12 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक है। बहुत अच्छे से तैयार, तैयारी कीजिए, आपको काफ़ी समय मिल गया है। ये एग्जाम पहले मार्च में कंप्लीट होने थे, लेकिन लॉकडाउन की वजह से, कोरोना वायरस की वजह से ये एग्जाम लेट हो गया था। अब आपको अच्छे से तैयारी करनी है, बहुत अच्छा मौका मिला था आपको। देखिए अगर आपको मैथ्स पढ़ना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यहाँ पर आप मैथ्स आराम से पढ़ सकते हैं सीएचएसएल के लिए या और भी किसी ssc एग्जाम के लिए, ठीक है। उसके बाद मैं ये कहना चाहूँगा कि जैसे ही ssc की और भी कोई न्यूज़ आती है तो इस चैनल पे आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बने रहिए चैनल पे और देखते रहिए। और आपको मैथ्स वगैरह पढ़ना है तो इस पर आराम से पढ़ सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट। सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा इस न्यूज़ को। और चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.